जो आज हमने यहां पे अगनी पत सिकीम के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ जो अगनी पत सिकीम फूज में बर्ती होने कि विए बाहरतिया जन्ता पार्टी ने सिकीम बनाई है उस सिकीम के तहट आप सब प्रेस वालों को मैं बोलना चाहता हूँ लोगों को आपकी मादियम से बुलना चाहता हूँ उस सकीम के तहर जितने भी लोग फोज में बरती होते हैं उसमें 75 परसंट को निकाला जाता है चार साल के बाद रिजेक्ट किया जाता है और 25 परसंट को रखा जाता है ये एक बहुत बड़ा अन्याय है हमारे बच्चों के साथ हमारे नौजवानों के साथ जो भिरोजवार नौजवान इस वक्त भिरोजवारी में परिशान है और आपको ये भी बताना चाहता हूँ जो कॉंग्रेस पार्टी की डिमांड है जो आज हमने रखी है वो ये है कि जो डेड़ लाख नौजवान जो आलरेड़ी फोज में बरती हो गए थे और उनकी सेलेक्शन हो गए थे खाली उनको जॉइन करना था ट्रेनिंग में जाना था उस डेड़ लाख नौजवान को अगनी पत सकीम बनने से पहले उनको भी इसी अगनी पत सकीम में डाला जाए हमारी डिमांड है कि उन डेड़ लाख नौजवानों को फोज में जॉइनिंग दी जाए प्राने हिसाब से जैसे एक फोजी अपनी सर्विस कंप्लीट करके रिटायर होता था इस तरीके से उनकी जॉइनिग हो और दूसरा हमारी डिमांड है कि यह जो अगनी पत सकीम है इसको खतम किया जाए वो जिस तरीके से पहले बरतिया होती थी उस तरीके से फोज में बरती हो सेक्यूर्टी फोर्सस में बरती हो ताकि हमारे नौजवानों को एक बहुत बड़ी उमेद होती थी हमारी भारतिया सेना में फखर भी था जाने का और उसमें जॉइनिंग से उनका रोजगार भी चलता था और वो देश के लिए अपने आपको निशावर करने तक पुर्बान थे तो आज जो हमारा यहाँ पर लाचिंग हुई वो जो SMS नम्बर है इस सकीम के तहप इस मुहिम के तहप जो यह SMS नम्बर है हमारी रॉकेस्ट है उन जवानों से जो इस आगनी पात मुहिम के खिलाब जो हमने National NSUA ने जो है मुहिम उचलाई है इनके खिलाब उसको उसमें शामि देनी है यह नमबर है डंबल नाइन डंबल नाइन एट वन्टू-जार्वच में दुबारा बोलूंगा डेवल नाइन डंटू-जार्वच कि इस सकीम के खिलाफ हमारे नैशनल स्टूडेस यूनियन ने एक मुहिम छेड के रखी है कि जो इस सकीम को खतम करना चाता है जो डेड़ लाफ नौजवानों की जोईनिंग एस रुगुलर आर्मी या सिक्योर्टी फोर्स जोईन कराना चाता है और जो आदमी ये चाता है कि आगनित्पत सकीम खतम हो दुबारा फोज में पराने हिसाब से बरती हो जो अपनी सर्विस पॉनी रटायर्मेंट तक कंप्लीट करें उसके लिए जॉइन करने के लिए इस SMS नमर पे उनको एक SMS करना है एक मिस्काल देनी है इस नमर पे मिस्काल देनी है उससे उनकी भी उनका भी सयोग होगा और हमारी कोशिश है कि हम इसमें पूरा पूरी तरीके से महिम छेड़े और इस अगनी पत सिकीम को खदम कराये ताकि पोज में जिस तरीके से पहले बरती होते थी उस तरीके से बरती होते